जानना चाहूँगी, एक आम सी मेरी एक, एक सोच में ये चीज़ आती है, क्या परेशानी का कहीं ना कहीं ताल्लुक वक्त से होता है या चीज़ों से होता है, या जिस चीज़ के बारे में आप परेशान हैं उसकी बुनियाद से होता है Preshani Ka Taluq
किस इन तीनों में से किसी की चीज़ का ऐसा हो सकता है, कुछ भी हो सकता है।
हो सकता है, कोई भी चीज़ डिपेंड कर सकती है।
मिसाल लो, बाज़ औक़ात ना आपकी ज़िंदगी में वक्त ऐसा आया होता है, हर दूसरी तीसरी चौथी चीज़, वक्त ऐसा है कि हर दूसरी चौथी चीज़ ख़राब होने लग पड़ती है।
अच्छा, चीज़ें सही जा रही, वक्त ही ख़राब है,
अच्छा, वो ख़राबियाँ ऐसे उमड़ के आपकी तरफ आती हैं, आप हैरान होते हैं कि यार ये हुआ क्या, यानी कि मैं जिसकी सज़ा भुगत रहा हूँ मेरा कसूर ही कोई नहीं है।
कसूर नहीं है।
आपको बाज़ औक़ात ऐसा लगता है।
सही।
और बाज़ औक़ात कई लोगों की तरफ आप देख के उसी हालत में सोचते हैं कि यार इन्होंने कौन सी नेकी कर दी है, ये जो लुडियाँ डाल रहे हैं, जो मौजें इनकी हुई हुई हैं।
हम्म।
तो आप बड़े हैरान होते हैं कि यार जो मेरा मतलब इस वक्त परेशानी है, मेरा कसूर क्या है, यानी एक अजीब सा मेरे साथ हो गया।
सही सही। हम्म।
सो वक्त भी हो सकता है। बाज़ औक़ात आपकी कोई बेवकूफ़ी होती है, आपकी नालायकी और नाअहली।
अच्छा,
नालायक होना एक अलग चीज़ है, ना अहल होना, ना समझी, कुछ भी हो सकता है।
ना अहल होना, ठीक, सही।
आपकी मासूमियत भी आपकी कमज़ोरी बनती है ना कहीं, तो आपकी नालायकी, नाअहली, कमज़ोरी कहीं आपके गले पड़ती है और वो वरी की शक्ल इख्तियार कर जाती है।
अच्छा। हम्म।
मसलन आपको दौड़ना था लेकिन दौड़ना आता नहीं था, मिसाल दे रहा हूँ सिर्फ मैं, ठीक है।
सही।
आपको तैरना था, तैरना आता ही नहीं था, ठीक है कि नहीं।
तैरना आता ही नहीं था।
तो आपकी वो जो कमी और नालायकी है ना, ये कहीं ना कहीं आपकी, आपकी परेशानी का सबब बन जाती है। अब होता क्या है, एक बात को हमने बड़े ध्यान से समझना है।
जी जी जी।
वासिफ अली वासिफ साहब का जुमला है, दो जुमलों के साथ मैं प्रोग्राम आगे लेके जाऊंगा। आप कहते हैं कि परेशानी हालात से पैदा नहीं होती, परेशानी ख्यालात से पैदा होती है।
हम्म।
ख्यालात आपके बढ़ा चढ़ा के उसको बयान करते हैं। मैंने क्लास में एक तजर्बा किया, एक तजर्बा मैंने करके दिखाया बच्चों को इसी बात को समझाने के लिए ख्यालात से।
बहुत खूब, बहुत बड़ी बात है। अच्छा, सही।
मैं एक यूनिवर्सिटी में मैथ्स कॉम का एक सब्जेक्ट पढ़ाता था, कंटेंट राइटिंग तुम जानते हो।
जी जी।
उसमें पहला जो बच्चा था ना, बत्तीस क्लास में स्टूडेंट है, मॉम डैड सिख लाहौर की यूनिवर्सिटी।
हम्म। अच्छा।
पहले बच्चे को मैंने एक चिट पे कुछ लिख के मैंने उसको दिखाया, मैं कहा ये क्या है, उसने पढ़ लिया।
हम्म।
मैं कहा तुमने पढ़ लिया? उसने कहा मैंने पढ़ लिया। मैं कहा इस बात को जो तुमने पढ़ा है, अब इसको साथ वाले को तुमने जुबानी बताना है, दूसरे वाले को कहा तीसरे वाले को बताना है, चौथे को, पांचवें को, करते करते नजफ उस पर्चे पे लिखा हुआ था कि गुजरांवाला में एक शादी हुई, शादी में जब रुखसती होने लगी तो दूल्हा, उसका भाई दूल्हे का और दुल्हन के भाई की लड़ाई हो गई, और लड़ाई इतनी बढ़ी लेकिन मामू ने सुलह करा दी और आखिरकार खैर व आफियत से रुखसती हो गई।
सही। ठीक। सही।
इतनी सी बात लिखी हुई थी। मैंने बत्तीसवें लड़के से पूछा, यानी कि हर कोई आगे बढ़ाता जा रहा है, क्या लिखा हुआ था जो उसने पढ़ा है और तुम बताओ तुमने क्या सुना तुम्हारे कान ने।
हाँ, ये क्या लिखा हुआ था? हाँ।
उसने कहा गुजरांवाला में एक शादी हुई जिसमें दो कत्ल हो गए और लड़का जो सा है वो मफरूर होके भाग गया और लड़की बेचारी घर बैठी रह गई।
अच्छा। <laughs>
मैंने कहा ये दरमियान में जो सारी मिलावट हुई है ना, गुजरांवाला के लफ्ज़ के अलावा ये सोचों की मिलावट है।
हाँ। सोचों की मिलावट है, क्या बात है।
यानी इंसान क्या करता है, हर चीज़ को बढ़ा चढ़ा के। आपने कॉमन देखा होगा, मैं मैं बच्चे ना कोई घर में आके बताता है, या अल्लाह ना करे आप यहाँ से जाओ और घर जाके बताओ मामा मैं आ रही थी तो एक्सीडेंट हुआ।
हम्म हम्म। अच्छा।
अम्मा ने कहा क्या हुआ? अच्छा अब आप बताना चाह रही हैं बहुत बड़ा हुआ वो।
बहुत बड़ा हुआ है।
अच्छा वो हुआ छोटा ही जिसमें तीन टांके लगे और वो उसके बाद वन वन टू टू की गाड़ी उठा के ले गई, हुआ ये था।
<laughs> सही सही।
आप कहेंगी बस उसकी टांग तो दो टुकड़े ही हो गई।
हम्म।
अच्छा ये कहने में और दो टांके लगने में, तीन टांके लगने में बड़ा फर्क है।
बहुत फर्क है।
मुझे उसका सर फट गया था और मुझे लगा था खुल गया सर, हालांकि सर फटा था। इंसान की सोचें और इंसान का बयान दोनों बड़े इंपॉर्टेंट जुमले, ये बाज़ औक़ात परेशानियों को बढ़ा चढ़ा के बयान करता है।
जी।